जब मैं एक छोटा बच्चा था तो मेरे आखों के सामने से गुजरते हुए रेल गड़ियों को देखना मुझे बहुत ही अच्छा लगता था स्टेशन पर आते जाते हैं गाड़ियों को मैं घंटो निहारता रहता मेरी विशेश रुची उन लोगों में थी जो इन जादुई गाड़ियों को चलाते हैं बस एक सपना था कि मैं भी कभी इन जादुई गाड़ियों को चला सकूं मुझे क्या पता था कि एक दिन मेरा भी सपना साकार होगा और मैं बनूँगा एक लोको पाइलट ये एक बहुत ही रुचक नौकरी है क्योंकि कौन सा ऐसा व्यवसाय होगा जिसमें आपको संपोन भारत के मनोरम स्थानों का आनन्द उठाने का मौका मिल सके किन्तो इस काम में चुनोतियां भी कम नहीं एक लोको पाइलट के उपर हजारो यात्रियों और लाखों टन माल की परिवहन की महत्तोबून जिम्मेदारी होती है जैसा कि कहते हैं हजारों मील लंबे शफर की सुरुवात पहले कदम से होती है एक लोको मोटिव को निकालने से पूर्व लोको पाइलट को उसकी बारीकी से जाच करनी होती है और यह सुनिश्चित करना होता है कि इंजिन चलने के लिए पूरी तरह से सुरक्षित और सुचारू है और सफर पर निकलने से पूर्व लोको पाइलट को ये भी ग्यात होना चाहिए कि जिस सेक्षिन पर वो निकलने को है उससे वो भाली भाती परिचित हो हम प्रोपर रेश्ट करके आते हैं प्रोपर ड्रेस में आते हैं और अपने लोको लोबी में आते हैं साइनिंग ओन टाइम दिया जाता है उस सीज़ाब से उसके बाद आया हमारा टेस्ट होता है यहां पर टेस्ट में पास होने कि बाद हमी यह साइनिग ओन為什麼 जाता है और Cms पर ऴी साइनिग ओन होती हो आप पर उसके बात हमें बताय obras आइस आपको इस गाड़ी में जाना है तो हम प्रौपर उस गाड़ी पर जाते हैं इसमें सेक्षन में आने वाले हर स्टेशन शेहर की पहचान वह अन्य बातों के अलावा अधिक्तम चालन गती सीमा भी शामिल है यहीं नहीं लोको पाइलेट को किसी भी अप्रत्याशित स्थिती के लिए भी तयार रहना पड़ता है और लोको मोटिव के हर गेज और मीटर पर नज़र रखते हुए रह में आने वाले सिगनलों को भी देखना होता है और हाँ इस सीमित सी जगा में सुयम को घंटों आराम से रखना भी कोई कम चुनोती नहीं है कभी कभी इस काम में परिस्तितियां आपके अंदास से कहीं अधिक कठिन हो जाती है सच कहें ये एक नौकरी या काम नहीं एक लंबा सा सफर है एक ऐसा सफर जिसमें रोजा आपको अपनी साहस और चरित्र का नया इम्तिहान दिना होता है एक लोको पाइलट होने के नाते मेरा ये धे होता है कि मैं यात्रियों को उनके गंतब्य तक सुरक्षित और समय से पहुँचा हूँ ये वो महिलाएं हैं जो भारत को एक गौर अपोन भविश्य के सफर पर ले जा रही है इसलिए तो हम इपर्दे के पीछे चिपे नायकों पर गर्व है इन पर्दे के पीछे के नायकों की कहानी तब तक अधूरी है जब तक हम उन्हें याद न करें क्योंकि यही तो भारतिय रेल की सची भावना को साकार करते है ऐसे हैं अपने लोको पाइलेट भारतिय रेल के सची हीरो मैं हूँ लोको पाइलेट मैं हूँ भारतिय रेल झाल